नमस्कार दोस्तों आप सभी का सीख स्टेडी में स्वागत हैं जैसा कि आप जानते हैं सीख स्टेडी में आपको करेंट अफेयर और करेंट इवेंड्स से सम्बंदित महत पॉर्ण कोश्चन और टॉपिंग मिलते हैं तो फ्रेंट आज हम बत करेंगे तालिबान की कि आखित तालिबान अफगानिस्तान में अपने पैर फिर से कैसे जमाने लगा है और उस डील का क्या हुआ जो उसने अमेरिका के साथ की थी और साथी साथ जानेंगे कि अफगानिस्तान में 20 वरसों में अमेरिका ने कितने डॉ और बदले में उसे क्या मिला और 20 वर्सों की क्या अमेरिका की मेहनत बेकार हो गई अफगानिस्तान में चलते हैं आज की वीडियो पर लेकिन उससे पहले चैनल को ज्यादर से ज्यादर लाइक करना सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और साथी साथ पहला आइकन पर च हाली के दिनों में जबसे अमेरिकी सेंकों की वाकसी हो रही है तब से अफगानिस्तान में तालिबान अपना लगातार प्रभाव बढ़ाता जा रहा है और वह एक के बाद एक के बाद कई सारी सिटी जो हैं अफगानिस्तान की उनमें कपजा करता जा रहा है तो आप ये आ पावर सेरिंग की बात करनी पड़ी अफगानिस्तान से जो वहां की मौल जूदा गवर्मेंट है उसने कहा है कि आप वाइलेंस बंद करें निर्देशों को मारना बंद करें हम आपके साथ सत्या में सेरिंग करना चाहते हैं तो ऐसा ओफर दिया गया है अफगान बते से ऊपर भी सफेंग आप देख सकते हैं 1948 को टालीबार में क्या किया काबूल पर जो काबूल से एक सिटी है इनकी पर यह 150 किलोमीटर प्लब है काबूल से और यह हर को जो इन इन इंटीरियो मिनिश्टर थो उन्होंने ये confirm किया है कि ये city पूरी तरीके तालिबान के कबजे में आ गई है आप देख सकते हैं और साथी साथ तालिबान ने भी कहा है कि उसने दो और city जो अफगानिस्तान की major city है उन पर भी कबजा जमा लिया है कंधार और लस्कर गए तो फ्रेंड ये दो city है जहां पर तालिबान ने और कबजा जमा लिया फ्रेंड बीते अगर बात की जाए सब्ता भर में तालिबान ने लगबग अफगानिस्तान की 11 जो major city है उनमें कबजा जमा लिया है और इसी तरीके फ्रेंड ये बढ़ते रहें तो ये जल्दी ही काबूल में भी कबजा कर सकते हैं तो इसी को लेकर अफगानिस्तान में काफी tension है तो फ्रेंड तालिबान ऐसा क्यों कर रहा है क्योंकि फ्रेंड उसे तालिबान की सब्ता चाहिए आज से पहले भी फ्रेंड वो जब तालिबान की सब्ता पे काविश था तो उसने बहुत बहुती क्रूस रासन किया था इस दोरान जिसकी वज़े से फिर एलाइड फोर्सेस अमेरिका, यूके, कैनेडा की इन सबने अफगानिस्तान पर अटेक किया और उसको सब्ता से हटाया था फ्रेंड लेकिन अब अमेरिकी सेनको की फिर से वापसी हो रही है डेल के मुताविक और अमेरिकी सेनिक जो थे अफगानिस्तान में पिछले 20 वर्सों से वो अपने घर जा रहे है फ्रेंड तो यहाँ पर सब्ता परिवर्तन फिर से हो सकता है और यह सब्ता तालिवान के पच्छ में जाती दिख रही है फ्रेंड क्योंकि यहाँ की सरकार उतनी ज़्यादा मजबूत नहां जितना ज़्यादा तालिवान मजबूत है आर साथी 17 फ्रेंड आप देख सकते हैं कि तालीबान ने कहा है कि उसने हेरात इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर क्या कर लिया है कब जा कर लिया है और उसने जितने भी सरकारी कर्मचारी थे और जो भी वहाँ पर सैनिक थे उन सब को क्या कर दिया है सरेंडर करवा दिया है जो कि सरकार के अधीन थे तो ऐसी कंफरमेश कर दी गहाई थान के ज्री उसके दुवारा अगे बात करेंगे तो फ्रेंग अब हम बात करेंगे की Caleb तो आप देख सकते हैंग टाियन क्या है तो अब टालीय में किसे टालीबान कि घ्रा तो इसको और यह इसलामिक empire है अफगानिस्तान का एक friend समुदा है अफगानिस्तान का आप देख सेते हैं और friend या दियो बंदी islamist movement और साथी साथ military organization भी अफगानिस्तान का है ये friend militarization भी करता है और साथी साथ दियो बंदी islamist movement था इनका friend इसी दोरान ये चर्चा में आया था और धीरे धीरे friend इसने अपनी power increase करी और इतनी ज्यादा power increase कर ली कि देश की सत्ता परकाविज हो गया था आप देख सकते हैं इसकी इस्तापना की बात की जाए तो friend इसे सितंबर ओमर तो friend ये है और आप देख सकते हैं अब्दुलगनी बरादर ये है friend तो ये दो इसके क्या थे स्तापक थे friend तालिबान के और इसकी स्तापना 1994 में की गई थी और friend ये एक कटर समदाय कैसे बनता चला गया इसके बारे में भी चर्चा करेंगे तो friend आप देख सकते हैं 1998 में 1994 में जब इसकी स्तापना हुई थी friend धीरे धीरे इसने अपना प्रभाव बढ़ाना शुरू किया और जितने भी अफगानिस्तान की मेजर सिटी थी उनको जीतना चालू कर दिया था friend अपना कपज़ा जमाते हुए तो friend आप देख सकते हैं ये तालिबान का अधिकार था और लेकिन friend आप देख सकते हैं तो friend आप देख सकते हैं कि जो गवर्मेंट कंट्रोल एरिया थे वो कितना छोटा था ये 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 गवर्मेंट कंट्रोल कर रही थी और लगबग पूरे अफगानिस्तान पर किसका कपज़ा था तो friend तालिबान का कबजा था लेकिन फिर आप जानते हैं कि अमेरिका के वाइट रेट सेंटर पर आक्रमन किया था फ्रेंट उसामा बिन लादेन के दौरा जो कि तालीबान से ही पंबाद दित था तो फ्रेंट उसके बाद 2001 में जब एलाइड फोर्स ने तालीबान और अफगानिस्तान पर अटेक किया फ्रेंट उसके बाद 2009 की स्थी आप देख सकते हैं कि लगभग आधा एरिया अब गवर्रेमेंट के कब्जे में था और तालीबान ये बचा था आप देख सकते हैं एघृट तो फ्रेंड आगे देखते हैं और हम तो आप देख सकते हैं आगे ङैप देख सकते हैं कैसे आप गारणिस्तान में फिर अग बार तालीबान ने अपना प्रभाव जमाना सुरू किया और ये माउजूदा समय का रहिए मैप है जिसमें आप तालीबान को कब्जा बनाते हुए देख सकते हैं जहां भी भी देखेंगे आप red color से आपको नजर आएगा तालिबान तो ये फिर से control लेता हुआ नजर आ रहा है और government का control आप देखेंगे दिन पर दिन क्या होता जा रहा है डिन कम होता जा रहा है तो यही बात डल लग रहा है लोगों और साथी स निख्ताप ऑलड हो जाए आगे बात करेंगे तो हम करेंगे तालीबान के इस्ट्री के बारे में जब इसने तालीबान ने कबजा कर लिया तह अफगानिस्तान पे तो आप देखेंगे डेढ जब तालीबान कश एग्याव्त運 very किया कहा गया और यह फ्रेंड एक इसलामी ला है और इसमें बहुत ज्यादा इस्ट्रिकनेस थी जिसकी वज़े से फ्रेंड आगे चलके इनका विरोध होने लगा फ्रेंड आप देख सकते हैं फ्रेंड और तालीबान फ्रेंड अपनी सक्ती कब से बढ़ा रहा था तो 1994 से और फ्रेंड य इसने अपना प्रभाव जमा कर तालीबान की सत्ता पर कबजा जमा लिया और फ्रेंड यह कौन थे तालीबाने तो आप देख सकते हैं यह स्टूडेंट थे फ्रेंड जिनने की तालीब कहा जाता था और यह पस्तून एरिया से सम्मंदित थे जो की अफगानिस्तान का एक इरिया है फ्रेंड और यह फ्रेंड ट्रडीशनल स्कूल में जाते थे और फ्रेंड यह जो तालीबान लड़ा के हैं फ्रेंड यह पहले भी लड़ चुके थे जब सोबियत और अफगान का युद्ध हुआ था फ्रेंड उस युद्ध में भी पार्टिसिपेट कर चुके तो इन्हें अन्वह था और आप देख सकते हैं जब यह पीक पर थे उन्निस्तो च्यानवे से दोजार एक के बीच तो फ्रेंड इन्हें पाकिस्तान सौधी अरबिया और यूए द्वारा क्या मानता अप्राप्त थी फ्रेंड इनकी जो सत्ता थी इन कंट्री द्वारा सीक करी गई थी फ्रेंड और कुछ कंट्रियों ने इसे मानने से मना कर दिया था फ्रेंड आगे बात करेंगे तो फ्रेंड आगे बात करेंगे कि जब यह सत्ता में थो तो फ्रेंड इन्होंने क्या क्या किया इस दोरान तो आप देख सकते फ्रेंड इन्होंने सबसे पहले तो नियम लगाया और लोगों को मायने पिटने लगे और लोगों को कई बार तो नवसंगार कर दिया जाता समू की समू और आप देख सकते आगे 1996-2000 के दौरान फ्रेंड ये देखिए मसाकर हुए हैं अफगान जो सिविलियन थे उनके और उन्हें जो यूनाइटर नेशन की जो देख 쿠का के मताविक गलत था लके सही होता था इसको भी और ये देखिए ये जमीनों पर घी ठीड उसमें भी आग़ लगा देते थे और डिश्टरॉई कर देते थे हजाराओं लोगों के घरों को ये डिश्ट्रोई करते थे आप देख सकते हैं और United Nations की मानी जाए फ्रेंड अगर इस पर जो डाटा United Nations ने दिया इसके अनुसार फ्रेंड 76% जो देथ हुई थी फ्रेंड 2000 तक उसकी casualties चूह हुई है उसकी वजह केवल एक तालीबान था फ्रेंड और साती साथ फ्रेंड तालीबान जो था वो फ्रेंड cultural genocide भी कर रहा था कहने के मलब है जो इस्थल थे प्राचीन उनको भी लगातार नश्ट कर रहा था फ्रेंड और साती साथ पूरा अफगानिस्तान को यह फ्रेंड destroy करने में लगे हुए थे जो इनका नहीं कहना मानता था फ्रेंड उसको यह चांद से मार देते थे इस तरह इन्होंने बहुत लोगों को फ्रेंड मारा था आप देख सकते हैं और यह बहुत सारे monuments को भी क्या destroy कर चुके थे और इन्हें में से एक है फ्रेंड बहुती फेमस old बुद्धास और बम्यान यह फ्रेंड बहुत फेमस थ और इसको भी इन्होंने क्या कर दिया था डिश्ट्रॉय कर दिया था आगे हम देखते हैं तो आप देख सकते हैं यह है बुद्धास बम्यास तो फ्रेंड यह है आप देख सकते हैं इसको भी डिश्ट्रॉय किया गया था अफगानिस्तान के तालीबान दौरा आगे देख तो आप देख सकते हैं कि जब बात आती है आफगानिस्तान के तालिबान के उद्य की तो आपको जाना पड़ेगा इसकी शिष्ट्रे में तो आप देखेंगे फ्रेंड 1979 पे जब फ्रेंड जो सोबियत फॉर्स थी वो क्या कर रही थी आफगानिस्तान पर इंवेट कर रही थ थे मुझाहिद दिन जिनको कहते हैं वार में रसियन के विरुद लड़ा रहे थे फ्रेंड और पाकिस्तान के इस समय के जो प्रेसिडेंट थे फ्रेंड मुहम्मद जिया उलहक उन्हें डर था कि सोबियत अफगानिस्तान पर कबजा जमाने के बाद फ्रेंड बलूच पाक फ्रेंड इस तरह से फ्रेंड इनोने अफगानिस्तान में रसिया को बहुत ज्यादा हानी पहुचाई थी याद्रखेंग फ्रेंड और इसके कुष समयवाद फ्रेंड चीए आई आप समगते हैं CIA क्या है अमेरिका की एक खूपिया एजंसी है और साथी साथ फ्रेंड Arabian General Intelligence Directorate यह फ्रेंड कहां की है तो फ्रेंड यह सौदी अरव्या की Intelligence Agency इन दोने ने फ्रेंड क्या किया पाकिस्तान को फंडिंग की जो थी पाकिस्तान की ISI यह भी क्या है खूपिया एजंसी और साथी साथ equipment प्रोवाइड कराएं और इनकी मदद से फ्रेंड यह जो लडाके थी इनको ट्रेंड किया गया फ्रेंड कि यह जस्या के विरुद्ध लड़े फ्रेंड इनको ट्रेंड किया गया इसके लिए और फ्रेंड आप दे सकते हैं लगभग 90,000 अफगांस जिनमें की एक सामिल था मुहम्मद ओमर फ्रेंड यह भी क्या हो गया था एक मुझाही दिन था और इसे ट्रेंड किया गया था किसके द्वारा आप देख सकते हैं पाकिस्तान की कुपिया एजंसी आई-ईस आई-ईस द्वारा तो फ्रेंट आपको समझ में आया होगा कि इनने इनके दौरा ट्रेंड किया गया था फ्रेंड रस्या के विरूद लड़ने के लिए लेकिन धीरे धीरे फ्रेंड क्या हुआ यह अपनी थाकत भी बढ़ाते रहें और धीरे धीरे उनी देशों के लिए भी फ्रेंड कि आपने सुना होगा तो उसीमें है ये देखिए उस समय के प्रेसिविडेंड है लोनाल इलिगं उस समय की फोटो है बात करेंगे तो फ्रेंड आप यह सकते हैं कि आप जानते भी हूँगे कि जब जस्या का डिस इंट्रिएस्ट हो गया 1991 में तो फ्रेंट उसके बाद क्या हुआ अफगानिस्तान में सत्ता के लिए क्या हो गया सिविल वार चारू हो गया आप देख सकते हैं इसको पढ़ेंगे हम लोग जब फ्रेंट जब जस्या का क्या हो गया था तो उस समय अफगानिस्तान में बात की जाए तो ये थे मुहमद नजीबुला 1992 में और इन्होंने फ्रेंट बहुत सारी अफगान पार्टीज थी जो की जिनमें से ये नहीं सामिल हुई थी फ्रेंट गुलबुदिन हेक्टे मायर हैजब इसलामी गुलबुदिन हिजाबे वहदत और इतिहाद इसलामी तो फ्रेंट इनको छोड़कर और जितनी भी पार्टीज थी फ्रेंट इन्होंने क्या पावर सेरिंग के लिए एग्रिमेंट किया और इसको फ्रेंट क्या कहा गया पैसावर एकॉर्ड कहा गया और फ्रेंट इसमें इन्होंने डिसीजन लिया कि एक इसलामिक इस्टेट जो की अफगानिस्तान कहलाएगा फ्रेंट उसको सत्ता में लाया जाएगा फ्रेंट और इस प्रकार फ्रेंड एक government आफगानिस्तान में बनाई जाती है आप देख सकते हैं लेकिन यह government फ्रेंड ज्यादा दिन तक नहीं चल सकी क्योंकि फ्रेंड आप जानते हैं शुरूर से ही जो और पार्टिया थी इसको लेकर सैमत नहीं थी और इस प्रकार फ्रेंड यह कैसी government थी तो paralyzed government थी और आप जानते हैं कि फ्रेंड वित्रोही भी इनके बहुत थे और सरकार अस्थाई रूप से ज़्यादा दिन चल नहीं पाए और फ्रेंड विरुदियों ने अपने स्वरुठाना चालू कर दिये और सरकार के विरुद्ध क्या होने लगे हमले होने लगे कैस जगए पर आगे बात करेंगे आप देख सकते हैं फ्रेंड हैकमा टायर की जो फ्रेंड पाटी थी हैजव इसलामी गुलगुधिन फ्रेंड इसने रिफ्यूज कर दिया इसको गवर्मेंटको पह्चान देने से मना कर दिया और फिर इसने क्या हुआ खुद पावल हती आने के लिए आगे बढ़ने लगे इस प्रकार क्या हो गया सिविल वास चाल लोगे अफगानिस्तान में आप देख सकते हैं हिकमा टयार फ्रेंड क्या कर दिया अटेक करना सुरू कर दिया काबूल में फ्रेंड गवर्मेंट की जोकी राज़ानी है आप जानते हैं और फ्रेंड इनको ये सम्मदद मिल लही थी किस से पाकिस्तान की ISI जोकी खुब्य अजंसिय उससे ऑपरेशन करने के लिए फाइनेंसियल सपोर्ड और मिलिटारी सपोर्ड इस प्रकार फ्रेंड आप देख रहे हैं कैसे कारक्रम इनका हो रहा था आयुज़ित और फ्रेंड और इनोंने कुछ कुछी समय पर आधिस ज़्यादा कावूल पर क्या कर लिया कब जा जमा लिया और आप देख सकते हैं इरान ने स्थयोग दिया है हिजाबे वहादत का आप देख सकते हैं अभी सरकार बने कुछ ही दिन हुआ था कि उसके विरोध में जो दूसरे संगेठन थे वह क्या करने लगे विरोध करने लगे और हमले भी करने लगे उनकी सिटीज पर तो फ्रेंड नया नया देश में नई नई गवर्मेंट बनती है तो आप जानते हैं उसके पास military भी कम होती पैसे भी कम होते हर चीज कम होती तो फ्रेंड उस समय देश कैसा था बहुत कमजोर था और उपर से यह हमले होने लगे तो फ्रेंड देश इनको सम्हाल नहीं सका और फ्रेंड गवर्मेंट को इनसे क्या करना पड़ा संधी करनी पड़ी कि आप अटैक बंद करें हम आप से बात करेंगे तो फ्रेंड इसके लिए गवर्मेंट ने हामी बरी अब आगे देखते हैं तो फ्रेंड यह देख सकते हैं आप उनकी फोटो है जिसने फ्रेंड काबल पर कप्चा जमाया था आगे बात करेंगे और भी तो फ्रें अपनी power कैसे जमाएं तो आप देख सकते हैं इसमें कौन-कौन सामिल थे तो friend आप देख सकते हैं इसमें तालिब तालिब मतलब student तो friend जिने की religious student आप देख सकते हैं यह है friend इसमें सामिल थे friend जो की बिलकुल यंग थे और यह पस्तुन एरिया से सम्मन देते जो की कहां पर Eastern और Southern अफगानिस्तान में और friend यह वहां के traditional school थे वहां पर friend क्या करते थे परते थे पाकिस्तान और friend आप देख सकते हैं इनमें क्या थे दो तरह के थे ताजिक और उजबेक student थे और friend आप देख सकते हैं कि इन्होंने ही तालिबान की rapid growth और success में बहुत बड़ा योगदान दिया आप आगे देखिए मुल्ला मुल्ला मुहम्मद ओमार friend क्या था 1994 इसने friend कंधार में 50 student के साथ इस ग्रूप की इस्थापना की थे जिसका नाम था ता तालिबान और friend यह उन student का समूद था जो की friend इस्लामिक ला से खुश नहीं थे इन्हें इस्लामिक ला अच्छा नहीं लग रहा था जो की अफ़गानिस्तान में लाया गया था तो friend यह चाहते थे कि इनके मुताबिक इस्लामिक ला वहां पर लगाए जाएं तो friend इसमें जो भी असंतुष्ट चुड़ गए जिनमेंसे friend अफगान रिफ्यूज भी सामिलते और रिलेजियस स्कूल के और मदरसा जो होते हैं friend उनके भी स्टूडेंट सामिल हो गए और उन्होंने यह ग्रूप चाहिन किया और बहुत सारे friend पाकिस्तान के भी थे उन्होंने भी इस ग्रूप को जोइन कर प्रेंट और friend इसी समय यूएस ने भी friend इसको देखते हुए अपना उलाब देखा अपना लाब देखा और उसने भी friend ऐसी school book friend बटवाई इनके बीज की रसीयन के विरुद इनके अंदर घ्रणा भर जाए और friend यह रसीयन को अपना दुस्मन समझें तो इसके लिए friend अमेरिका ने funding भी दे millions of dollar की friend आप देख सकते हैं 1980 की दौरान क्या यह millions of dollar की funding भी दे गई इनकार करम के लिए यूएस की government दौरा आप देख सकते हैं आगे बात करेंगे तो friend जब यह power में थे तालिबांस अफगानिस्तान में तो friend इनका लच्च क्या था तो इनका लच्च आप देख सकते हैं अबदुर्रह्मान जो की एक अमीर थे friend इनके सांसन को फिर से लाना और साथी साथ friend आप देख सकते हैं परस्तून डॉमिनस को बढ़ाना इनका लच और यह 1995 से 2001 तक बहुत ही अच्छी तरीके वर्क भी कर पाये थे इसके लिए और आप देख सकते हैं इन्होंने इस दौरान ही 1995 से 2001 के दौरान इस्टैबलिस किया एक इसलामिक गवर्मेंट और जिसमें बहुत ही ज्यादा कठोर ला ओर्डर रखे friend और साथी साथ इन्होंन अपना कानून भी लगाया और 1998 तक इन्होंने लगभग देख सकते हैं अफगानिस्तान के 90 परसेंट भाग पर कपज़ा जमालिया था और फिर friend जब इनका जो था बहुत ज्यादा बढ़ने लगा था ब्रूटेल्टी तो friend बाहर जब बाहरी कंट्रियों को इसके बारे में पता चला तो दिसंबर 2000 आठ 2000 में फ्रेंड यूनाइटेड नेसा सिक्योर्टी कॉंसिल ने एक रजे सुलूशन लाई और friend इसमें क्या निर्डे लिया गया कि ये अफगान पीपुल को माल रहे हैं औ इसको बढ़ा रहे हैं और अफगानिस्तान को बहुत ज्यादा नुकसान पहुचा रहे हैं और ये लगातार आतंकियों को ट्रेनिंग दे रहे हैं जो कि बहुत ही गरत था और इनी में से एक क्या था उसामा बिन लादेन था इन सब को देखते हुए यूनाइटेड नेसन अफगानिस्तान के तालिबान जो कि उसमें सत्तामिद्धा उस पर क्या किया कठोर सेंक्षन लगा दिये हैं आप देख सकते हैं और फिर अक्टूबर 2001 में यूनाइटेड ने इस्टेट्स ने फ्रेंड एलाइड फोर्सेस के साथ क्या किया अफगानिस्तान पर अफगानिस्तान में तालिबान पावर में था तो उसने इस दोरान 6 वर्स लगबग साजन किया तो फ्रेंड उससे क्या नुकसान हुए कंट्री को इसके बारे में भी हम जानेंगे फ्रेंड तो फ्रेंड आप देखते हैं कि जब ये 1916 में सत्तामे था और तो फ्रेंड इस गहरा घात पहुचाया आप देख सकते हैं और फ्रेंड वहां पर वाटर सप्लाई इलेक्रिक्सिटी में कमी सब चीज की होती चली गए और आप देख सकते हैं लोग की बेसिक कीजे हैं फ्रेंड वाटर फूड और हाउसिंग और वह भी फ्रेंड उनकी वी क्या हो गई भा से जादा थी वाटर में फ्रेंड और आप देख सकते हैं कि पांच वर से पहले ही बहुत सारे बच्चे मर जाते हैं यहां पे फ्रेंड क्योंकि उनके पास कोई सुपिदा नहीं है और यह भी देख सकते हैं आप कि 1998 में कितना ही पहुच गई थी वीड़ो की संक्या यहां पे 98,000 पहुच गई थी तो इस तरह आप देख सकते हैं कैसी इनके दौरा की गई थी अफगानिस्तान के लोगों पर जिसकी वज़े से उनका जीवन बहुती ज्यादा कश्टिदार हो गया था इन सब को देखती है फ्रेंड 20 सितंबर 2000 को उस समय के तदकाल अमेरिकी प्रेसिडेंट जो की जार्ज डबलू बेस थे उन्होंने फ्रेंड अपनी कॉंग्रेस में फ्रेंड एक डिसीजन लिया कि वो अलकाइदा को खत्म करेंगे और फ्रेंड अफगानिस्तन पर अटेक क करेंगे और आप देख सकते हैं उन्होंने इसकी अलुष्णा की कि तालिबान बहुती ज़्यादा गरत कर रहा है और उन्होंने यह डिसीजन लिया अब देख सकते हैं कि नों ने इंटरनेशनल कम्यूटी में क्या पिटिटिशन भी जारी गी फ्रेंड कि तालिबान पर क्या जित दर्ज की जाए तो फ्रेंड फिर यू यू एनों ने फ्रेंड क्या किया रिजोलूसन पास कर दिया और फिर उसके बाद अमेरिका ने फ्रेंड नाटो सहित और कई तारी कंट्रियां जैसे की यूनाइटेड किंगडम और कनाड़ा आस्ट्रेलिया कि स्नयुक्त सेनाओं के साथ अफगानिस्तान पर हमला किया फ्रेंड और इस प्रकार अमेरिका वहा कर देगा लेकिन फ्रेंड देखते देखते 20 साल हो गए और अब भी युद्ध चल रहा है युद्ध का कोई हल नहीं निकला और फ्रेंड इसमें अमेरिका ने लगभग 2 ट्रिलियन डॉलर भी लगा दिये इस दान इस दौरान अफगानिस्तान बे लेकिन इन सब्सका भी क कर दो हजार एक से चालू है जो कि अभी तक अफगानिस्तान में अफगानिस्तान पर युनाइटेड इस्टेट ने विजय प्राप्त करने के उद्देश से फ्रेंड आकरमल किया तो फ्रेंड आप देख सकते हैं ये दो चनरण में युद्ध हो रहा था फ्रेंड पहला ज हो गए हैं युद्ध लड़ते लड़ते सभी से नाओ को लेकिन इसका कोई रिजल्ट नहीं निकला और इसमें दो ट्रिग्रेंड से ज्यादा डॉलर खरच हो चुके हैं अमेरिकी गवर्ल्मेंट दौरा और यह एक डाटा फ्रेंड जिसमें आप देख सकते हैं कि अफगा युनाइटेड इस्टेट्स की बात की जाए तो फ्रेंड इसके लगभग 2420 लोग और युनाइटेड इंग्डम की बात की जाए तो 456 कनेड़ा की 169 फ्रांस की 89 और जर्मनी के 57 तो इस तरह आप देख सकते हैं पूरा डेटा दिया हुआ है जिसमें आप देख सकते हैं कि जिसमें अमेरिका की बात हो रही है अफगानिस्तान से सैनको को निकालने की की फ्रेंड इतने वर्स हो गए हैं अमेरिकी सैनक वहीं फसे हुए हैं जिसकी वज़ए से फ्रेंड बहुत ज्यादा अमेरिका को नुकसान हो रहा है तो इसी को लिकर इस आटके में बात की गई ह और देख सकते हैं आप फिर आया 2020 में तालिबान और अमेरिका के बीच डील हुए फ्रेंड अमेरिकी प्रेसिडेंट ट्रम्प और तालिबान के बीच तो इसमें कुछ डिचिजन लिए गए कि युए से अफगानिस्तान छोड़ देगा लेकिन उसने कुछ सरते भी रखी तालिबान के समझ और उन सरतों पर क्या करना था? तालिबान को माननी थी तो फ्रेंट वो सरते थी क्या थी? वाइलेंस को कम करेगी तारिबान वाइलेंस नहीं करेगी और इसके एवज में जो भी बेदेशी ट्रूप्स हैं वो क्या कर देंगे? अपगानिस्तान को छोड़ देंगे और फ्रेंट आपगान के साथ क्या किया जाएगा? और साथी साथ जो इंट्रापगान होगे उनके बीच क्या किया जाएगा? निगोसियेशन किया जाएगा और साथी साथ फ्रेंट ये डिसीजन लिया गया इसमें कि तालिबान को फिर से आतंगी संगटन नहीं बनने देना है कि इसमें आप आतंकियों की भरती चालू कर दें और साथी साथ इनकी ट्रेनिंग तो ये डिसिजन लेया गया और फ्रेंड इस तरह ये 18 से 19 वर्थ लंबा जो युद्ध चल रहा था इसको बिराम देने पर विचार हुआ और इस सिद्ध में लगबग 1,57,000 लोग मारे गए थे अफगानिस्तान के और युनाइटेड इस्टेट ने इन पर कितने दो ट्रिलिजिन डॉलर भी खर्च किये थे लेकिन इसका कोई भी नतीज़ा नहीं निकला आज भी अफगानिस्तान में तारिबान सक्री है और हुआ इनोसियंट लोगों की जाने ले रहा है और हाल के महीने में पूरी तरीके अफगानिस्तान को खाली करने की डील हुए थी इस डील में जो की युएस और तालिबान के बीच हुई थी फ्रेंट आगे बात करते हैं तो आप देख सकते हैं अमेर्की सैनिक रिटर्न करते हुए अपने देश को और जिसकी वज़े से फ्रेंड यहां पर फिर से अरजक्ता का महौल बनने लगा है अगे और बात करेंगे तो आप देख सकते हैं फ्रेंड हाली की दिनों में अफगानिस्तान फिर से एक बार अपनी जवर्जस्त मौजूद की दर्ज करा रहा अफगानिस्तान में और उसने सरकार के अधिन जितने भी छे प्रेतर से उन पर कपजा जमाना सुरू कर दिया और खुद को सता पर लाने की सोच रहा है तो आप देख सकते हैं इस दोरान तालिबान ने कई सारी जो मेजर कैपिटल्स थी उनकी सिटीज की उन पर भी कपजा किया हुआ है यह बीबीसी के अर्ट के लिए तो यह देख सक जो भी सरकार के आदमी थे उन सब को निकाल दिया है और वहाँ पर अपने आदमियों को वैठा दिया है इस तरह के वहाँ पर क्या ऐसी अरजगता चल लाई है और जब अफगानिस्तान सरकार ने देखा कि इसका कोई भी सलूसन नहीं निकलना है तो उसने एक विचार दिया हुआ है तालिबान को कि हम आपके साथ सक्ता सेयर करेंगे यह ब्रूटल्टी बंद कीजए कि आप इनोसिंट लोगों की जान लेना बंद करें और तो इस तर पर तालिबान एक बार हो सकता है फिर अफगानिस्तान की सथा पर कभी जोड जाये और फ्रेंड अगर अब अफगानिस्तान में तालिबान फिर से कबजा कर लेता है तो फ्रेंड 18-19 वरत्तों से चला आ रहा जो अमेरिकी संगर्थ था उसको फ्रेंड बहुत ज़्यादा नुकसान होगा और साथी साथ अमेरिका को डो ट्रिलियन डॉलर के चोड़ पहुचेगी फ्रेंड क्योंकि इसका कोई रिज़र्ट नहीं निकला क्योंकि अमेरिका का मुक्त देश क्या था तालिबान का सफाया करना लेकिन इस पे सफन नहीं हो पाएगा और उनके सैनिक भी छोड़ रहे हैं तालिबान अब गानिस्तान तो फ्रेंड ये था लेक्चर आपको कैसा लगा केमेंट तरके ज़रूर बताएं फ्रेंड मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्स पार वाचिंग